टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट, अध्यापक पात्रता परीक्षा, प्रदेश की होने वाली सबसे बड़ी परीक्षा, जिस परीक्षा का हमें बहुत दिनों से इंतजार था। आपके मिलने वाले तमाम संदेशों से संस्थान ने प्रेरित होकर एक बैच प्रारंभ किया, जिसकी सूचना कल के वीडियो के थ्रू आपको पब्लिक प्लेटफॉर्म पर बताया गया कि हमारी बैचेस की मुख्य भूमिका, मुख्य रूपरेखा, किस प्रकार से बैचेस का संचालन किया जाएगा, कैसे आप बैच से जुड़ सकते हैं, क्या पढ़ने पढ़ाने का प्रोसीजर होगा, इन सब बातों को हमने पब्लिक प्लेटफॉर्म पर आपको बताया। आप सभी लोगों का स्वागत है Target with Alok online institute में। मैं संदीप तिवारी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ। आप में से बहुत सारे लोग हमसे पहले से भी इंटरेक्ट हो चुके हैं, पहले से जुड़े हुए हैं, जिन्होंने हमसे टीचिंग स्तर की तमाम सारी परीक्षाओं की तैयारी कर रखी है। मैं सभी को एक बार फिर से धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ कि आप सभी का जो सहयोग रहा है, जो आपका प्यार रहा है, वास्तव में हमारे लिए बहुत बड़ी ऊर्जा का काम किया है। और उसी से प्रेरित होकर के हम लोग इस प्रकार के बैचेस का सफलतापूर्वक संचालन कर, करते हैं। आपने देखा होगा 2018-19 का सेशन, 19-20 का सेशन, जिसमें हमने एक बहुत ही अच्छी अच्छी बैचेस को सफलतापूर्वक रन कराया। पिछले कुछ सालों में हमने अपने प्रयास को आपके लिए सिद्ध किया। आज टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए फिर से एक नई बैच का संचालन किया जा रहा है संस्थान के द्वारा, और मुझे पूरा भरोसा है कि हम उसी प्रकार से अपने कार्य के प्रति न्याय कर सकेंगे जैसा हमने पहले किया है, उससे भी बेहतर करने की कोशिश करेंगे जैसा हमने पहले किया है। आप में से बहुत सारे लोग जो हमसे पुराने से जुड़ चुके हों, हमको हमारी गतिविधियों को जानते रहे होंगे। कुछ लोग जो नए भी जुड़ रहे हैं, मैं उन सभी का भी स्वागत करूँगा और उन सभी को भी भरोसा दिलाऊँगा कि जैसे हमने पहले किया है उससे भी बेहतर करने की हम लोग यहाँ पर कोशिश करेंगे। अध्यापक पात्रता परीक्षा के लिए अगर हम लोग यहाँ पर बात आज करने जा रहे हैं तो हम जानते हैं कि बदले हुए परिदृश्य में किसी भी गैर सरकारी या सरकारी संस्थान में अगर हमें टीचर्स की जॉब चाहिए तो हमें टेट क्वालिफाई करना जरूरी होता है। आपने बीएड कर रखा है, आप सरकारी संस्थान में आप टीचर्स बनना चाहते हैं प्राइमरी स्तर पर, मिडिल स्तर पर, उसके अलावा भी अगर आप गैर सरकारी संस्थान, किसी प्राइवेट संस्थान में भी आप टीचर्स बनना चाहते हैं तो टेट क्वालिफाई करना निश्चित कर दिया गया है, क्वालिफाई करना जरूरी कर दिया गया है। टेट क्वालिफिकेशन के लिए, टेट क्वालिफाई करने के लिए आपको कुछ अलग-अलग विषयों को पढ़ना पड़ता है जिनका प्रोसेस आपको प्रॉपरली पता होना चाहिए। उसके लिए भी आपको एक जिम्मेदारी पूर्वक एक वीडियो संस्थान के द्वारा प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें कौन-कौन से विषय होते हैं, कुल कितने नंबर्स का पेपर होता है, पेपर को करने का प्रोसेस क्या होता है, नेगेटिव पॉजिटिव मार्किंग का क्या सिस्टम होता है, आप कैसे किस स्ट्रैटेजी के साथ पढ़ेंगे, कौन-कौन सी किताबें पढ़ेंगे कि आप बेहतरीन प्रदर्शन कर सकेंगे इस परीक्षा में, इसके बारे में एक बेहतरीन वीडियो आपको प्रोवाइड जल्दी ही किया जाएगा। हालाँकि हर सभी टीचर्स, सभी अध्यापक अपने अपने विषय की पूरी जानकारी आपको देते रहेंगे। मैं भी मैथ विषय के साथ आपके साथ हूँ। मैथ विषय की पूरी प्रॉपर रूपरेखा, पूरी प्लानिंग, पूरी जानकारी मैं आज इस वीडियो के माध्यम से दूँगा। कैसे हमको तैयारी करनी है, क्या स्ट्रैटेजी बना के रखनी है टेट परीक्षा के लिए, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा। बैच से चल रही संबंधित जानकारी के लिए आप जो नीचे संबंधित पट्टी दी गई है उस पर आप फोन करके सूचना ले सकते हैं। आपको अगर बैच में शामिल होना है या किसी भी प्रकार की और संबंधित क्वेरीज होती है तो आप उसके लिए यह नंबर्स आपके ऑथेंटिक होते हैं जो हम लोग के वीडियो के नीचे चलाए जाते हैं।
इसके साथ साथ अगर हम स्पेशल इस बैच के किसी एक पर्टिकुलर नंबर की बात करें तो उसका एक व्हाट्सएप नंबर संस्थान की तरफ से आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, जिस नंबर को आप नोट कर लीजिएगा nine double zero five eight one five eight four nine. आप पहले से भी इस चीज़ से अवगत होंगे कि किस प्रकार से एंट्री प्रोसेस होता है। एंट्री फॉर UPTET लिख करके आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करेंगे। इस नंबर को अपने मोबाइल पे स्टोर करिए और व्हाट्सएप के कॉन्टैक्ट में जा करके इस पर आपको एंट्री फॉर व्हाट्सएप करना है। जैसे ही आप व्हाट्सएप करेंगे, संस्थान से आपको उन गतिविधियों के बारे में, संस्थान से जुड़ने के प्रोसेस के बारे में बता दिया जाएगा। मेरे हिसाब से आपको ये सारी सूचनाएं मिल गई हैं। यही नंबर आपके ऑथेंटिक होते हैं। आपकी बार बार क्वेरीज आती हैं कि सर हम किस तरह से जुड़ें, आपके तमाम वीडियो के नीचे कमेंट आते हैं। इसी को देख करके सभी टीचर्स लगभग आपको इस बारे में जरूर सूचना देते हैं, जिससे कि आपकी इसकी ऑथेंटिसिटी की आपको इसकी जानकारी हो सके। तो इस नंबर को एक बार फिर नोट करिएगा, nine double zero five eight one five eight four nine. इसी पर आपको एंट्री फॉर व्हाट्सएप करना है। क्योंकि हम जानते हैं कि इस परीक्षा में दो फेजेस होते हैं, दो पेपर आप देखते हैं कि एक पेपर वन होता है, पेपर टू होता है। पेपर वन जो होता है वह कक्षा एक से लेकर पांच तक के लिए होता है और पेपर टू जो होता है सिक्स टू एट्थ के लिए होता है। यहाँ पर जो पेपर टू होता है वो केवल मैथ उसमें नहीं लिखा रहता है, मैथमेटिक्स एंड साइंस लिखा रहता है। पहले, पहले मैं बात करता हूँ पेपर वन की। तीस क्वेश्चन का पेपर है, तीस मार्क्स इसमें टोटल आते हैं। नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। प्राइमरी स्तर के क्वेश्चंस होते हैं, हालांकि होते तो एलिमेंट्री ही हैं। एलिमेंट्री मतलब जो हम लोग किसी एक, एक दिवसीय परीक्षा की तैयारी करने के दौरान जिन जिन टॉपिक्स को पढ़ते हैं उन टॉपिक्स को पूरा गंभीरतापूर्वक कवर कराया जाता है और उनका लेवल इसके कंपैरिजन में लो होता है। लगभग दोनों का जो स्वरूप होता है एक ही होता है, लेकिन इनके और इनके लेवल में काफी फर्क होता है। अगर हम बात करते हैं यहाँ की, तो यहाँ का जो स्टैंडर्ड होता है, क्योंकि सीधी सी बात है कक्षा एक से लेकर पांच तक की प्रिपरेशन, लेकिन आपने पेपर दिया होगा तो आप स्टैंडर्ड समझ सकते हैं कि उतना भी लो नहीं होता है, आपको अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ता है और कॉम्पिटिटिव वे में हमें तैयारी करनी पड़ती है। हम यहाँ पर 30 क्वेश्चन फेस करेंगे 30 नंबर के लिए, कक्षा एक से लेकर पांच तक के लिए। अगर जब बात हम पेपर टू की करेंगे, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो दोनों पेपर अप्लाई किए रहते हैं। आप फर्स्ट शिफ्ट में इसको देते हैं, सेकंड शिफ्ट में इसको देते हैं, क्योंकि आप दोनों की तैयारी कर रहे होते हैं। तो हम लोग भी एक ऐसा बैच संचालित करते हैं जिसमें हम लोग यहाँ से शुरुआत करते हैं और यहाँ तक लेकर की चीजों को पहुंचाते हैं। आपने इस चीज को अनुभव किया होगा, देखा होगा। यहाँ पर बात की जाए पेपर टू की, तो paper two generally mathematics and science के रूप में 60 क्वेश्चन का पेपर होता है। 60 क्वेश्चन के पेपर में आपने देखा होगा 30 क्वेश्चन आपके पेपर टू के आते हैं, 30 नंबर के ही रहते हैं। अच्छा, इसमें जो कैटेगरी होती है, चाहे इसकी बात की जाए चाहे इसकी बात की जाए, नई प्रणाली के थ्रू इसमें 15 क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स के रखे जाते हैं और 15 क्वेश्चन पेडागॉजी के रखे जाते हैं। वही सेम प्रोसीजर यहाँ भी होता है। यहाँ का लेवल इससे काफी अप होता है, काफी हाई होता है, और यहाँ तक हाई होता है कि अगर पुराना पेपर कोई देखा होगा तो आपने देखा होगा कि प्रश्नों का स्तर कितना अधिक बनकर आया हुआ है। मतलब आप ये मानकर चलिए कि आज के 4-6 साल पहले जो एसएससी की प्रिपरेशन करते थे, उससे कम इनका स्टैंडर्ड नहीं होता है। इसलिए परीक्षा को हम बहुत ही गंभीर मानकर चलते हैं, इसकी तैयारी को हम बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल मान के चलते हैं। हम लोग इतना ईजिली इसको नहीं हैंडल कर सकते, ना तो टैकल कर सकते हैं। वैसे भी आप मैथ विषय पढ़ रहे हैं तो आपको मैथ विषय को कभी भी ईजिली हैंडल करना मतलब एक प्रकार से हम ऐसे कह सकते हैं उसको आसान नहीं लेके चलना चाहिए। मतलब बहुत ही अपने दिमाग को ऐसा नहीं सेट कर दे कि बहुत ही ईजिएस्ट वे में हमको मिल जाएगा। आपको इसके प्रति बहुत गंभीर होना पड़ता है और मैथ विषय एक ऐसा विषय है कि अगर आज आप इसको पढ़ रहे हैं परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए, वो तो ठीक है, लेकिन कभी जीवन में इसका उपयोग आप कर सकते हैं, बाद में आप जो है अपने बच्चों को पढ़ाने तक के लिए भी इसका उपयोग कर सकते हैं। और वास्तव में मैथ पढ़ने के बाद एक बहुत ही अजीब, एक बहुत ही अच्छी प्रकार की जागरूकता हमारे अंदर आती है। आप बहुत ही अच्छे लेवल पर सोच सकते हैं। मेरे ख्याल से जो मुझे अनुभव है, मैं इस चीज़ को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और वास्तव में आप इस चीज़ की फीलिंग करेंगे जिस दिन आप मैथमेटिक्स पढ़ना शुरू करेंगे और मैथ को जब अंत में फिनिश करेंगे तो आपको एहसास होगा कि मैंने एक ज्ञान प्राप्त किया और उस ज्ञान का हमारे लाइफ में बहुत बड़ा उपयोग है। हालाँकि हम यहाँ पर रिसर्च की बात नहीं कर रहे हैं, हम बात केवल अपनी इस परीक्षा को क्वालिफाई करने की बात कर रहे हैं। मैं इस पूरे पैटर्न के बारे में मैं आपको बता रहा था कि यहाँ पर सेम प्रोसेस यहाँ पर जैसे इसमें होता है, सेम टू सेम ऐसा होता है, बस क्वेश्चन के लेवल में फर्क होता है। आप एक चीज को मैं आपको आपको बता दूँ कि मैथ एक ऐसा विषय है कि अगर हम उसको एकेडमिक लेवल के लिए पढ़ रहे हैं, एकेडमिक मतलब जैसे आप हाई स्कूल की परीक्षा देने जा रहे हैं, ट्वेल्थ की परीक्षा देने जा रहे हैं, ग्रेजुएशन की परीक्षा देने जा रहे हैं, तो उसको एकेडमिक कहा जाता है। और जब हम कंपटीशन की प्रिपरेशन करते हैं, कंपटीशन की प्रिपरेशन के दौरान हमें बहुत ही ज़्यादा दूसरे वे में हमें तैयारी करनी पड़ती है। मैं इस प्रकार के कंपटीशन की बात कर रहा हूं, चाहे वो आपका टेट का ही एग्जाम क्यों ना हो। अगर कोई स्कॉलर हो अपने कॉलेज का और वह रिसर्च कर रहा हो मैथमेटिक्स से, वह एमटेक कर रखा हो, लेकिन फिर भी वह इस प्रकार की परीक्षाओं को देने में उतना सहज नहीं फील हो करेगा जितना आप करेंगे, क्योंकि आप इस वे में तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पर हमें कंपटीशन के स्तर को लेकर चलना होता है, यहाँ पे हमें कोई रिसर्च नहीं करना होता है, इस बात को हमें ध्यान में रखना है। कंपटीशन की अगर हमें कंपटीशन क्रैक करना है तो हमें कंपटीशन के स्तर का सोचना पड़ता है। मैं पूरी श्योरिटी के साथ कह सकता हूं, जो रिसर्च स्कॉलर भी है, अगर उसने सही वे में कंपटीशन की तैयारी नहीं करी है तो कंपटीशन क्रैक नहीं कर सकता है, वह इस प्रकार की परीक्षाओं को क्वालिफाई नहीं कर सकता है। भले ही वो मैथ के सारे प्रश्नों को घर पे कर ले, उसको सारे प्रश्न आते हो, जितने तीस के तीसों उसको आते हो, वो अलग चीज है, लेकिन उस दौरान जब आप एग्जाम हॉल में होते हैं, उस दौरान आपको अगर सही वे में इसको सॉल्व करना है तो आपको इस स्तर की तैयारी की जरूरत होती है। आप मैथ विषय को देखिए ध्यान से, तो मैथ विषय की गंभीरता को उसके हिसाब से लेके चलना चाहिए। मैंने अपने हिसाब से जो एनालिसिस करी है उसके लिए मैथ को पढ़ने के लिए हमारे पास जो हम कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इसको क्वालिफाई करने के लिए हमें फुल स्पीड और फुल एक्यूरेसी हमारे पास होनी चाहिए। हमारी पर्सनल रिक्वायरमेंट्स होगी इस परीक्षा को क्वालिफाई करने के लिए। स्पीड एक्यूरेसी मैंने इसलिए रखा क्योंकि हम कंपटीशन देंगे तो हमारे पास एक नियमित समय होगा।
एक लिमिटेड टाइम होगा। उस लिमिटेड टाइम के अंतर्गत हमें उस पूरे पेपर को हल करना होगा। इसलिए हमारी स्पीड तो बूस्टअप होनी चाहिए, स्पीड ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन स्पीड इतनी भी ज़्यादा ना हो कि आप सब गलत करके आए, आपको एक्यूरेट भी करके आना चाहिए। दोनों के बीच प्रॉपर बैलेंस बना के चलिए कि बहुत जल्दी करें और बहुत ही शुद्ध करें। अगर ये दोनों चीज़ अपने अंदर आप फिक्स कर लिए तो आप समझ लीजिए कि आप सही दिशा में हैं। हाँ, इसके लिए आपको जरूरत क्या है, फुल डेडिकेशन होना चाहिए। मतलब आपको पूरी तरह से आप इसके प्रति समर्पित रहिए और कोई भी ऑप्शन मत रखिए अपने दिमाग में। जैसे ऑप्शन की बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि बहुत सारे लोग के दिमाग में रहता है कि ठीक है इस बार क्वालिफाई नहीं तो अगली बार करेंगे, एक क्वेश्चन नहीं तो चलो इस टॉपिक को ना पढ़ करके अगले टॉपिक में अपना कमांड बनाएंगे। हमारी असफलता का मुख्य कारण ही यही ऑप्शन बन जाता है। हम जिस दिन अपने दिमाग में रख लेते हैं कि हमको तो यार ठीक है चलो इस बार नहीं तो अगली बार मुझे अवसर मिलेगा ही मिलेगा, उसी दिन से आप फेल होने की दिशा में हो जाते हैं। आप इस चीज को समझ लीजिए दिमाग में, जब भी कभी आपके पास किसी चीज को प्राप्त करने का केवल एक ही ऑप्शन हो, मतलब केवल एक ही अवसर हो, तो आप कंफ्यूज कभी नहीं होते हैं। आप उसमें उसको प्राप्त करने के लिए अपनी पूरी स्ट्रैटेजी, पूरी स्ट्रेंथ लगा देते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि अगर कोई एक हैंडीकैप पर्सन भी है और अगर एक कुत्ता उसको दौड़ा ले काटने वाला, तो वास्तव में व्यक्ति दौड़ने लगता है। आप ट्रेन कभी मिस नहीं करते अपनी, क्योंकि ट्रेन आपका इंतजार नहीं करती है। कोई भी चीज जहां पर आपके पास अवसर नहीं होता, आप उसको प्राप्त करने के लिए पूरी तन्मयता लगा देते हैं। मुझे भी यही लगता है कि अगर आप कोई भी परीक्षा देने जा रहे हैं तो मान के चलिए कि मेरी अंतिम परीक्षा है और इसके बाद मुझे इस परीक्षा को देने का कोई अवसर नहीं मिलेगा। मैं आपको श्योर बता रहा हूं कि आपकी सफलता का, आपकी सक्सेस का जो परसेंटेज है वो 200% बढ़ जाएगा। इसलिए हमेशा दिमाग में रखिए कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें पूरी तरह से समर्पित होकर के, हमें इस प्रॉपर स्ट्रैटेजी पे काम करके इस पूरे सब्जेक्ट्स को अच्छी तरह से तैयार करना है। अब तैयारी के दौरान हमने यहाँ पर जिस चीज़ का अनुभव किया, क्योंकि देखिए हमें यहाँ पर एक गणित नहीं पढ़ना है, पूरी एक प्रकार की मैथमेटिक्स हमें उठा के रख दी गई और हम उस पूरी मैथ्स को पढ़ना शुरू कर दें, यह कोई अच्छी बात नहीं है। हमें एक सही स्ट्रैटेजी बना के चलनी पड़ेगी। हमने जब पाठ्यक्रम को उठा के देखा इंटरनेट से और तमाम सारे रिसोर्सेज से, तो हमें जो पाठ्यक्रम मिलता है आप लोग का, चाहे वो पेपर वन के लिए मिले चाहे पेपर टू के लिए मिले, हम उस पाठ्यक्रम से पूरी तरह से अपने आप को जस्टिफाई ही नहीं कर पाते हैं। मुझे लगता है कि इस पाठ्यक्रम का कोई वजूद नहीं है, क्योंकि क्वेश्चंस कहाँ से पूछ लेता है इस बात के लिए आपको निश्चित करना। हम लोगों ने इस चीज़ को अनुभव किया है। हमने पिछले पेपर्स को उठा के देखा, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, चाहे वो पेपर वन के थे चाहे पेपर टू के थे, जिनको लोग डिस्कस ही नहीं करते। जैसे कहते हैं त्रिकोणमिति के भी क्वेश्चंस आए थे, आपने याद किया होगा, कॉम्प्लेक्स नंबर के क्वेश्चंस आए थे अगर आपको पता होगा तो, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के क्वेश्चंस आए थे स्टैंडर्ड। मतलब कहने का अर्थ होता है कि अच्छा ट्रिग्नोमेट्री का ऐसा वैसा क्वेश्चन नहीं, अच्छे स्तर का क्वेश्चन। इसका मतलब है कि टेट परीक्षा को आप इजीली नहीं टैकल कर सकते हैं। आपको इसको पढ़ने के लिए एक प्रॉपर स्ट्रेटजी, प्रॉपर रूपरेखा बनानी पड़ती है। हम लोगों ने अपने इस अनुभव के आधार पर एक कंप्लीट सिलेबस अपने से डिजाइन किया है।
हम यहाँ पर किसी आपके आयोग का सिलेबस नहीं उठा रहे हैं। हमको पता है कि आयोग कहेगा कि हमको अंगणित, बीजगणित, रेखा गणित के क्वेश्चन चाहिए, मतलब उसकी प्रिपरेशन आप करिए, आप मेंसुरेशन पढ़ लीजिए। उसने हमको मेंसुरेशन कह के हटा दिया, उसने हमको ज्योमेट्री कह के हटा दिया, बस उसके अंतर्गत क्या क्या हो सकता है इस चीज को हमको डिसाइड करना है, हमको निर्धारित करना है। इसलिए मैंने अपने हिसाब से एक पूरा का पाठ्यक्रम आपके लिए रेडी किया है। आप इस संपूर्ण पाठ्यक्रम को मैं आपके लिए प्रोवाइड कर दूंगा, आप सब लोग उसको देखिएगा और इसी वे में चल करके प्रिपरेशन करिएगा। अब आप देखिए कि यहाँ पर प्रोसीजर क्या क्या है और हम इनको किस तरह से यहाँ पर रीड करेंगे। हमने जैसे पूरे पाठ्यक्रम की बात करी तो हमको पता है कि हम मैथ पढ़ते हैं तो जनरली हम मैथ को किसी भी एक दिवसीय परीक्षा में हम जानते हैं कि दो प्रकार से हम लोग लेकर के इसको चलते हैं। एक तो कहते हैं कि अंकगणित है, अंकगणित अर्थात अर्थमेटिक, और दूसरा आपका एडवांस होता है। एडवांस में आपने देखा है कि geometry, mensuration, trigonometry, coordinate geometry, ये सब चीजें एडवांस में, अलजेब्रा तक एडवांस में आता है, डीआई एडवांस में आता है, स्टैटिस्टिक्स एडवांस में आती है, तो ये सब चीजें एडवांस में आती है। कहीं कहीं हमारे आयोग में हमको केवल सिंपली इतना लिख देता है कि आपको अंकगणित, रेखागणित और बीजगणित टेंथ लेवल का चाहिए। हम लोग उसी चीज को कैटेगराइज कर दिए दो पार्ट्स में और उसी पार्ट्स की हम एनालिसिस आपके साथ कराने जा रहे हैं। अगर हम केवल बात करें अंकगणित की, तो अंकगणित अर्थात मैथमेटिक्स का एक ऐसा स्वरूप जो कि आपको एहसास कराता है कि गणित कहाँ से शुरू हो रही है, गणित कहाँ से स्टार्ट हो रही है। यहीं पर सारे प्रकार के कैलकुलेशन, सभी प्रकार के नंबर को समझने की स्थिति और जितनी भी स्थिति कैलकुलेशंस की बन सकती है वो सब कुछ अंकगणित में ही हम लोग देखते हैं। बाद में इसका उपयोग हम लोग एडवांस में किया करते हैं। हम लोग यहाँ पर थोड़े सी शुरुआत अगर करें, सिलेबस को समझने की कोशिश करें, क्योंकि हमें मैथ पढ़ना है तो मैथ अर्थात अंकगणित, या हम ऐसे कह सकते हैं कि मैथ को हम लोग कह दें कि दुनिया की किसी भी समस्या को हल करने के लिए हम लोग गणित का ही प्रयोग करते हैं, गणित को ही सीखते हैं। तो अगर हम बात करें मैथ की, तो मैथ एक्चुअली आपने देखा है तो दो मुख्य चीजों से मिलकर बना हुआ है। एक तो संख्याओं से, दूसरा ऑपरेटर से, मतलब चिन्हों से। आपने देखा है कि प्रॉब्लम्स को हल करने के लिए हमें जरूरत किसकी होगी, संख्याओं की। संख्याओं को हमें न्यूमेरिकल मैनेज करने के लिए चिन्हों, जोड़ घटाव, गुणा भाग, दशमलव, ये सब चीजों का प्रयोग करना पड़ता है। इन दोनों चीजों से मिलकर यह चीज मुख्यतः बनी होती है। हम यहाँ पर इन संख्याओं को प्रॉपर समझने के लिए हम लोग एक चैप्टर पढ़ते हैं जिसको हम लोग आपकी परीक्षा में मुख्य रूप से मानकर चल रहे हैं। उस चैप्टर का नाम है संख्या प्रणाली अर्थात नंबर सिस्टम। हम अपनी इस पूरी पूरी पढ़ाई के दौरान आपको क्या क्या प्रोवाइड करेंगे, इसको सिलेबस के साथ आप देखते रहिएगा तो आपको सारी बातें स्पष्ट होती चली जाएंगी। इस पूरे नंबर सिस्टम के अंतर्गत आपको इस पूरा इसका वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन, इसका स्थानीय जातीय मान, दशमलव और भिन्न के बारे में, भाज्यता के पूरे नियम के बारे में, इकाई का अंक ज्ञात करने के बारे में, अंत से शून्यों की संख्या ज्ञात करने के बारे में, शेषफल आधारित प्रश्नों को देखने के बारे में, गुणनखंड पर आधारित प्रश्नों को देखने के बारे में, संख्या श्रेणी जिसमें जोड़ के जोड़, सतत श्रेणियों के अप्रोच, इस पूरे प्रोसेस को हमें यहाँ पर समझना होगा। इस पूरे पाठ्यक्रम के अंतर्गत वह प्रोसेस पूरा बताया गया है, उस पूरे पैटर्न को समझाया गया है, जिस पैटर्न को आपकी परीक्षा पर आधारित करके हमने डिसाइड किया है। मुझे लगा है कि यही यही चीजें आपकी परीक्षा में आ सकती हैं। ये मैंने उठा के नंबर सिस्टम में देखिए यहाँ पर रख दिया है। मैं आपकी इस सीट को आपकी बैच में अपडेट भी करवा दूंगा।
जब हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे तो इस पूरे कॉन्सेप्ट को पढ़ाने के दौरान जितने संभव क्वेश्चंस मेरे से होंगे वर्बल वो मैं आपको कराऊँगा। साथ में तीस प्रश्नों की एक कंप्लीट सीट मैं आपको प्रोवाइड कराऊँगा जो हर एक टॉपिक से संबंधित, आप ध्यान दीजिएगा। साथ में 50 क्वेश्चन की एक सीट आपको होमवर्क में भी मिलती है। यह हमारे पूरे प्रोसेस का पार्ट रहेगा जब हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे और एक टेस्ट भी आपका प्रॉपर होता रहेगा। जैसे ए प्रोसेस हर एक चैप्टर के साथ इंक्लूड रहेगा। जब एक चैप्टर आप संख्या प्रणाली पढ़ेंगे तो उसके साथ ही चलेगा, तो वैसे ही हर चैप्टर्स के अंतर्गत इस चीज को हम लोग देखते चले जाएँगे। अब जैसे नंबर सिस्टम के बाद अगर हम आगे चलें तो क्योंकि हम लोग जिस स्तर की परीक्षा कर रहे हैं तो उसमें हमें गणना, कैलकुलेशंस को बड़ा ही इंपॉर्टेंस मानकर चलना पड़ता है, जिसमें हमें जोड़ घटाव, गुणा भाग, वर्ग वर्गमूल, घन घनमूल, इन सब के बारे में प्रॉपर जानकारी होनी चाहिए। सरलीकरण का पूरा अप्रोच इन्हीं पे डिपेंडेंट होता है, क्योंकि अगर हम बेसिक कैलकुलेशन सीख पाते तभी जाकर के उसको हम सरलीकरण पे ला पाते हैं। सरलीकरण भी आएँगे तो हमें इसमें बॉडमास रूल पढ़ना होता है, अलजेब्रा के कुछ टर्म्स यूज करने होते हैं, घात के प्रयोग हमें करने होते हैं। तो यह पूरा कैलकुलेशन का पार्ट है जो भी एक निर्धारित समय लेता है, चाहे आपके पेपर वन की बात हो चाहे पेपर टू की बात हो, दोनों में इस टॉपिक को बहुत ही इंपॉर्टेंट मानकर चला जाता है। मतलब ये अप्रोच होता है एक तरह से, अगर आप समझ लीजिए तो एप्लीकेशंस होता है। बाकी वो जो कॉमन जानकारी थी, मैंने जैसे कहा कि हर चैप्टर के साथ होती है, हर चैप्टर पे उसका उपयोग हम लोग करेंगे। परसेंटेज की इंपॉर्टेंस आप समझ सकते हैं कि प्रतिशत हमारी मैथमेटिक्स का, गणित का एक प्रकार से रूट होता है, बेस होता है। हम इसको पढ़ेंगे तो हम यहाँ से बहुत सारी चीजें आपको इग्नोर करवाएँगे, मतलब हटवाएँगे, क्योंकि इतना ही मेरा उद्देश्य रहेगा पढ़ाने का, जो परसेंटेज में मुझे बेसिक तौर पर पढ़ाना है। आप ये ध्यान दीजिएगा, प्रतिशत हमारे अंगणित का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है परसेंटेज, जिसकी हम जिसमें जिसके अंतर्गत हम किसी मान की तुलना हम सौ से करते हैं, उसको हम परसेंटेज कहते हैं। आप जानते हैं इस बात को। परसेंटेज में मैं केवल आपको तीन बातें बताऊँगा। एक तो कन्वर्जन करना, मतलब हमें भिन्न से प्रतिशत में कन्वर्ट करना, प्रतिशत से भिन्न में कन्वर्ट करना। दूसरा इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, अर्थात वृद्धि और कमी करना। अगर हम वृद्धि और कमी सीख गए, आप मेरी बातों को समझने की कोशिश करिएगा, अगर हम वृद्धि और कमी सीख गए तो एक प्रकार से हम बहुत सारी चीजों को सीख गए। वृद्धि और कमी को भी देखा जाए तो दो प्रकार की होती है, एक, एक बार की वृद्धि कमी, सतत प्रकार की वृद्धि कमी। हमें तीन मुख्य चीजें, जैसे मैंने कहा कि कन्वर्जन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट और कंपैरिजन, प्रतिशत का मुख्य तीन पार्ट होता है। इन्हीं तीन चीज को सीखने के बाद आप बहुत सारी चीजों से बच जाते हैं, मतलब आपको अतिरिक्त पढ़ाई नहीं करनी पड़ती है। आप वृद्धि कमी की अगर हम बात करें, देखिए कन्वर्जेंस आएगा तो हमें इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट भी चला समझ में आ जाएगा और कंपैरिजन भी अच्छे से समझ में आएगा। वृद्धि कमी की अगर हम बात करें, जैसे मैंने कहा एक बार और कंटिन्यूड, वृद्धि को ही अगर देखा जाए तो हम लाभ कहते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा है वृद्धि को ही लाभ भी कहते हैं और ब्याज भी कहते हैं। ब्याज का मतलब भी तो अतिरिक्त धन ही होता है, जो एक प्रकार की वृद्धि होती है। दुकानदार भी क्या करता है, किसी वस्तु के दाम को बढ़ाकर बेचता है। तो सेम टू सेम अगर हम वृद्धि की बात करें तो यहीं से हमें लाभ हानि का चैप्टर भी प्राप्त होगा और यहीं से हमें चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का भी चैप्टर प्राप्त होगा। हानि का मतलब छूट हो गई, एक प्रकार की कमी हो गई, तो कमी से हमें छूट और हानि का भी चैप्टर यहीं से मिल रहा है। तो कहने का अर्थ हुआ यहीं से हम इसको पढ़ करके लाभ हानि छूट साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज सब कुछ कवर करते हैं। इसके लिए मुझे कोई अतिरिक्त पढ़ाई करने की जरूरत नहीं होती है। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा।
बस इसको हमें गंभीरता से पढ़ना है। यह एक प्रकार की मैथमेटिक्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस होता है। इस एप्लीकेशंस को कंप्लीट करने के बाद हमने कहा जैसे ये सब चैप्टर्स तो कवर करते ही करते हैं, इस एप्लीकेशंस का कई अन्य टॉपिक्स में भी प्रयोग होता है, जैसे कि कुछ ऐसे चैप्टर्स, कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं जहां पे हम कुछ आय व्यय के प्रश्न लेते हैं, परसेंटेज के ही, एग्जाम के प्रश्न लेते हैं, चुनाव के प्रश्न लेते हैं, जनसंख्या के प्रश्न लेते हैं जो जनरल बिहाफ पे आपसे पूछे जाते हैं, मिश्रण के प्रश्न लेते हैं, और इन सबको हम लोग यहाँ पर लेकर चलते हैं। ये लाभ हानि छूट के बारे में मैंने बता दिया, इसकी पूरी डिस्क्रिप्शन साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज की हम अलग से आपको प्रोवाइड कर देंगे। अगला चैप्टर जो हमारी परीक्षा का मुख्य भाग होता है अनुपात। जैसे कि परसेंटेज बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसी प्रकार से मैं मानकर चलता हूं कि अनुपात समानुपात भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आप परसेंटेज पढ़ने के दौरान, लाभ हानि पढ़ने के दौरान, साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज भी पढ़ने के दौरान आपको अनुपात के बारे में खूब गंभीर जानकारी होगी और अच्छे से आप सीखेंगे। इसमें पूरे अनुपात का सिद्धांत जो कुछ भी हमारी परीक्षा को बेस करता है, अनुपात के कितने प्रकार होते हैं, समानुपात का सिद्धांत, इसके पूरे थ्योरम्स, पूरे नियम, इस पर बेस जो क्वेश्चंस की बात किया जाए तो मुख्य तौर पर जो आयु संबंध के प्रश्न और साझेदारी पर प्रश्न। देखिए साझेदारी पर प्रश्न और आयु संबंध के प्रश्न, हालांकि इन पे और भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि सतत मध्यानुपात, आय पर व्यय पर आधारित प्रश्न, सिक्कों पर आधारित प्रश्न, मिश्रण पर आधारित प्रश्न, ये सब तो क्वेश्चन तो आपको डिपेंड करते ही करते हैं। लेकिन मुख्य रूप से जैसे मैंने कहा कि आयु संबंध जो आपकी परीक्षा में पूछा ही जाएगा और साझेदारी, ये दो टॉपिक आपके बड़े ही इंपॉर्टेंट होंगे जो कि इसी चैप्टर्स के अंतर्गत पूरी तरह से बनकर आएंगे। तो हम लोग इस चैप्टर को बड़ा ही इंपॉर्टेंट, जैसे परसेंटेज से कम करके हम इसको आंकते नहीं हैं, हम मानकर चलते हैं जिस प्रकार से परसेंटेज उससे कहीं कमी नहीं है, तो इसलिए इसको भी बहुत ही गंभीर और इंपॉर्टेंट माना जाता है। आगे अगर हम लोग चलते हैं अनुपात समानुपात के बाद देखिए लासा मासा, जैसे ये दो टॉपिक ऐसा है, चाहे वो लासा मासा हो, इसके बाद हम एवरेज की भी बात करेंगे। लासा मासा इसका उपयोग तो हर टॉपिक में है। आप देखते हैं कि आपको लासा मासा हम नहीं भी पढ़ाएंगे तब भी हम किसी कैलकुलेशन को करने के दौरान हम लासा निकलवाएंगे, मासा निकलवाएंगे, लेकिन इसका जो एप्लीकेशन होता है, जिसके थ्योरेटिकल प्रश्न होते हैं, वो बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसलिए इस टॉपिक को भी बहुत ही इंपॉर्टेंट हम मानकर चलते हैं। अब ऐसे हम कहते हैं तो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम लासा मासा को हम गंभीर मानते हैं, हम जानते हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस आपके स्तर की परीक्षा में ज्यादा होती है, इसलिए हम इसको मानकर चल रहे हैं कि इस पर भी संबंधित एक दो क्वेश्चंस आपको दिखते ही दिखते हैं। एवरेज का भी एक क्वेश्चन आपको दिख जाता है औसत का, औसत के बारे में आप ऑलरेडी मेरे ख्याल से जानते होंगे, लेकिन इसमें जो कैटेगरीज हैं, जैसे कि हमें संख्या पर आधारित जो एवरेज निकालना हो, समूह में किसी को शामिल करना हो या समूह से निकालने से औसत पर फर्क क्या आएगा, इस प्रकार से अगर हम किसी को समूह से स्थानांतरित करें, उसकी जगह पर किसी अन्य को शामिल करें, इसके मिसलेनियस टाइप के प्रश्न कैसे बनेंगे, तो इस प्रकार की बातें हम एवरेज पर पूरा लेकर चलेंगे अलग अलग प्रकार से। आगे जब मैं बढ़ूंगा, देखिए अभी हमें चाल दूरी समय के प्रश्न भी अधिकतर आपको दिख जाते हैं, जिसमें जो बेसिक चाल दूरी समय का अप्रोच होता है वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, जिसमें हम कुछ स्पेशल कैटेगरीज इसकी इन्वॉल्व करते हैं, लाइक एवरेज स्पीड, सापेक्षित चाल मतलब जिसको हम रिलेटिव स्पीड कहते हैं। इसके बाद रेलगाड़ी पर आधारित जो प्रश्न होते हैं आपने देखा होगा उसका पूरा कॉन्सेप्ट, और साथ साथ नाव धारा पर आधारित जो प्रश्न होता है उसके पूरे कॉन्सेप्ट को भी इसमें इंक्लूड किया गया है। ये पूरा टॉपिक आपका एक साथ यहाँ पर कवर किया जाएगा, इसके लिए आप लोग पूरी तरह से निश्चिंत रहिएगा। इस सब कुछ कुछ भी छूटेगा नहीं, इस बात की मैं प्रॉमिस करता हूँ। टाइम एंड वर्क देखिएगा आप सभी लोग जो है, तो टाइम एंड वर्क इसके बाद का पार्ट है। अलग अलग कार्य क्षमताओं पर आधारित, समूह में कार्य क्षमता पर आधारित, इसके बाद कार्य अंतराल पर, मतलब इसकी पूरी कैटेगरी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। और जब पढ़ाएँगे तो उस चीज को आप गंभीरता से सीख पाएँगे, मतलब आपको एक सीक्वेंस प्रॉपरली समझ में आएगा। अंतिम में इसमें नल और टंकी एक टॉपिक आपने सुना होगा, हालाँकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि प्रश्न लगभग कभी कभी हर पूछ लेते हैं, इसलिए हम इसको छोड़कर नहीं चलेंगे, मानकर चलेंगे कि प्रश्न भी हमको परीक्षा में मिल जाएगा, इसको भी हम लोग पूरा कवर कराएँगे। मिश्रण एक टॉपिक होता है, आप लोग देखा होगा कि मिश्रण जो है अधिकतर पूछा जाता है हमारी परीक्षाओं में, लेकिन हम चलिए हम यहाँ पर जो भी हमको मिलेगा इस पे संबंधित हम उसको डिस्कस करेंगे। हालाँकि मिश्रण को जब हम परसेंटेज पढ़ाएँगे तो वहां भी डिस्कस करेंगे, जब हम रेशियो पढ़ाएँगे तो वहां भी मिश्रण को डिस्कस करेंगे, और अलग से भी मिश्रण को हम लोग यहाँ पर चाहे वो लिक्विड्स पर बेस्ड हो, चाहे पदार्थों पर बेस्ड हो, चाहे वो जानवरों पर बेस्ड हो, आय व्यय पर बेस्ड हो, किसी भी प्रकार की स्थिति हो मिश्रण की, तो उसको हम लोग कवर करेंगे। जो कॉमन जानकारी है जिस सीट के बारे में मैं आपको हर बार देता ही देता रहता हूँ। एडवांस में अगर हम चले तो हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे अबाउट द ज्योमेट्री. ज्योमेट्री अर्थात ज्यामिति, जिसको आप सब कह सकते हैं। इसको हम एक्सप्लेन करें तो we can say that this is the geo plus metrion, मतलब अर्थ के मेजरमेंट को ज्योमेट्री कहते हैं। यूक्लिड ने इस पूरे कॉन्सेप्ट को दिया। उन्होंने कहा कि दो प्रकार की स्थिति हमारे हमारे आसपास की होती है, जैसे एक तो प्लेन होता है, दूसरा स्पेस होता है। हम किसी भी किसी भी वैल्यूज का मेजरमेंट अगर करना चाहें तो उसको करने के लिए हमें कुछ बेसिक इकाइयों की तरफ फोकस्ड होना होता है। सबसे पहले एक बिंदु को पढ़ना होता है, बिंदु से बिंदु को मिलाते हैं तो रेखा होती है, रेखा को रेखा से मिलाते हैं तो कोण बनता है, और इनको अगर हम मर्ज कर दे तो एक फिगर प्राप्त होता है। सारी कहानी इसी फिगर के बारे में है। ये जो फिगर का ही मेजरमेंट पढ़ने के लिए, फिगर के ही मापन को करने के लिए ज्योमेट्री या ज्यामिति को पढ़ा जाता है। ज्यामिति के अंतर्गत जितने भी फिगर हम पढ़ेंगे, लगभग वो सभी के सभी फिगर आप मेंसुरेशन के अंतर्गत भी पढ़ेंगे। बस यहाँ पर रेखा कोण के बारे में संबंध को निर्देशित किया जाएगा, वहां क्षेत्रफल और परिमाप के बारे में संबंधों को देखा जाएगा। जब हम यहाँ पर आपको जैसे बिंदु रेखा कोण के बारे में तो मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा, जब मैं आपको त्रिभुज के बारे में यहाँ पर बताऊंगा तो वहां भी त्रिभुज के बारे में बताऊंगा। यहाँ त्रिभुज के हम सभी प्रकार के कोणों और भुजाओं के संबंध के बारे में बात करेंगे, इनकी सर्वांग समता, इनकी समरूपता के बारे में बात करेंगे, इनके मध्य बिंदु के सिद्धांत के बारे में बात करेंगे, और जब वहां पर जाएंगे तो उनके क्षेत्रफल के बारे में, उनके परिमाप के बारे में, उनके शीर्ष लंब के बारे में, इन सब की डिस्कशन हम लोग वहां पर करेंगे।
सभी प्रकार के चतुर्भुज, अब सभी प्रकार के चतुर्भुजों की देखा जाए तो हमारे पास आयत होता है, वर्ग होता है, समांतर चतुर्भुज होता है, सम चतुर्भुज होता है, समलंब चतुर्भुज होता है, पतंग होती है, तो ये सब तो चतुर्भुज ही है ना, जिनमें चार भुजाएँ होगी वो चतुर्भुज ही होगा। यहाँ भी हम केवल कोणों और भुजाओं के संबंध को ही निर्देशित करेंगे, जबकि अगर हम यही चीज मेंसुरेशन में लेके जाएँगे, अभी मेंसुरेशन भी इसके आगे आएगा तो मैं वहाँ पर बस केवल इतना समराइज कर दूँगा, सेम टू सेम यही कि यही फिगर वहाँ पर भी पढ़े जाएँगे, बस केवल वहाँ पर परिमाप और क्षेत्रफल को निर्देशित किया जाएगा। सभी प्रकार के बहुभुज, बहुभुज अब कुछ भी है, जैसे त्रिभुज है तो भी बहुभुज है क्योंकि बंद आकृति है। बहुभुज का प्रॉपर सिद्धांत क्या होता है, सभी प्रकार के फिगर के अंतः कोणों का योग क्या होता है, विकर्णों की संख्या क्या होती है, उनके जो है, विकर्णों में संबंध क्या होता है, इसके प्रकार प्रत्येक बाह्य कोणों का मान क्या होता है, आंतरिक कोणों का मान क्या होता है, उनकी रेगुलरिटी कैसी होती है, वो समबहुभुज होते हैं कि नहीं होते हैं, इन सारी बातों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। वृत्त एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, लगभग सभी प्रकार के फिगर में यूज किया जाता है। जैसे देखिए लिखा है वृत्त तथा सभी बहुभुज का कॉम्बिनेशन। वृत्त को त्रिभुज के अंदर भी रखा जाता है, त्रिभुज को वृत्त के अंदर भी रखा जाता है, या चतुर्भुज को वृत्त के अंदर या वृत्त के अंदर चतुर्भुज, मतलब हर प्रकार के इस कॉम्बिनेशन को जो भी पॉसिबल बन पाएगा, खडभुज तक, पेंटागन खडभुज तक हम लोग इसको प्रॉपरली ट्रीट करेंगे, यहाँ पर पढ़ेंगे। तो ये ज्योमेट्री का सेशन आपके साथ होगा। क्षेत्रमिति जैसे मैंने वही सेम टू सेम देखिए मैंने आपको बताया कि यहाँ पर मैंने कहा कि जैसे मैंने तो अभी आपको केवल परिमाप और क्षेत्रफल कहा था, लेकिन आयतन भी यूज किया जाता है। आयतन थ्री डायमेंशनल फिगर के लिए अप्लाई किया जाता है, चाहे घनाभ हो, घन हो, सिलेंडर हो, शंकु हो, आपके इन प्रकार के स्पीयर हो, इन प्रकार के फिगर के लिए पढ़ा जाता है। यहाँ पे जैसे टू डी फिगर्स देखिए, वो सारे फिगर जो अभी अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे, सभी प्रकार के त्रिभुज, सभी प्रकार के चतुर्भुज, जिन चतुर्भुजों का नाम लिया वो सारे चतुर्भुज, वृत्त आया और इनके साथ बनने की कॉम्बिनेशन करने की स्थिति और इनके मिसलेनियस क्वेश्चन। जब बात हम थ्री डायमेंशनल की करेंगे देखिएगा, तो थ्री डायमेंशनल में आपका घनाभ हुआ, घन हुआ, बेलन हुआ, शंकु हुआ, गोला हुआ, प्रिज्म हुआ, पिरामिड हुआ, इन सब फिगर्स के बारे में। अच्छा देखिए, अब आप देखते हैं कि आप कहोगे कि सर इतना ज्यादा, इतना ज्यादा नहीं है, यही है एक्चुअली। मैंने कहा ना मैं आपके उस सिलेबस को फॉलो नहीं कर सकता हूं जो सिलेबस आपके दिया जाता है। हम अपने विवेक से सिलेबस को डिजाइन कर रहे हैं और वही चीज मानकर चल रहे हैं जो आपकी परीक्षा में आया है, उन्हीं से संबंधित करते हुए चीजों को मैंने आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करी है और वही सब कुछ हमको लगता है कि यह पर परीक्षा का अप्रोच, अप्रोच बनेगा। बीजगणित के प्रश्न अधिकतर आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। सभी प्रकार की सर्वसमीकाएं, सभी प्रकार के फार्मूले, सभी प्रकार के समीकरणों का सिद्धांत, सभी प्रकार के गुणन गुणनखंडों का प्रोसेस, घातांक और करणी का नियम, उनसे संबंधित विविध और उन पर संबंधित ये पूरी प्रैक्टिस शीट, यह प्रोसेस आपको दिया जाएगा। तो बीजगणित भी इंपॉर्टेंट सेशन है, बीजगणित भी इंपॉर्टेंट पार्ट है। अच्छा एक चीज और देखिएगा, जैसे कुछ चीजें इसमें नहीं है मेंशन, मैं उसको भी प्रेजेंट कर देता हूं। त्रिकोणमिति का कॉन्सेप्ट मैं आपको जैसे बता दूँ अभी से, क्योंकि त्रिकोणमिति पूछा जाता है। त्रिकोणमिति के अंतर्गत हम आपको कोणों और भुजाओं में संबंध जितनी भी प्रकार की अलग अलग स्थिति होती है, उनके सभी प्रकार के आइडेंटिटीज, प्रॉपर एंगुलर मेजरमेंट, इन सबको हम आपको समझाएँगे क्योंकि प्रश्न प्रीवियस परीक्षाओं में पूछे गए हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की भी बात किया जाए, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री या इसके भी प्रश्न आपकी परीक्षाओं में पूछे गए हैं निर्देशांक ज्यामिति से, तो मैं इसके भी सेशंस लूँगा जिसमें आपको चीजें एक्सप्लेन करूँगा। स्टैटिस्टिक्स से संबंधित प्रश्न जिसमें मीन मीडियन मोड्स निकालने के बारे में जानकारी दी गई है, जिसके अंतर्गत आपको मीन, मीडियन और मोड के बारे में जानकारी यहाँ पर दी गई है, दी जाएगी। इन सबको भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे और पढ़ेंगे। और साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि जैसे कुछ चीजें अलग से होती हैं, जैसे कुछ सेट का अप्रोच होता है, कुछ प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस होते हैं, प्रायिकता के क्वेश्चंस होते हैं, जो चीजें वहाँ पे मेंशन नहीं थी, लेकिन आपको मानकर चलना है कि उन सब प्रोसेस को भी, उन सब के कॉन्सेप्ट को भी हमको लेकर के चलना है। इसलिए आप मानकर चलिए कि किसी भी चीज को छोड़ा नहीं जाएगा। अगर आपको पूरा भरोसा है हम पर, तो मानकर चलेंगे कि हम कोई भी चीज को इग्नोर करके नहीं चलेंगे। हर एक फैक्ट को जो आपके लिए रिक्वायर्ड है और जितना अधिक रिक्वायर्ड है उतना तक मैं आपको प्रॉपर कंप्लीट कराऊँगा इस लिमिटेड टाइम में। इसलिए देर नहीं करना है हमको, हमको डायरेक्ट शुरुआत करनी, हमको जल्दी से जल्दी आपके साथ इंटरेक्ट होना है, जिससे कि हम जाकर के इस पढ़ाई को, इस प्रॉपर स्ट्रैटेजी को यहाँ पर प्रॉपरली हम अंजाम दे सकें। आप इस पूरे सेशन को अगर आप देख रहे हैं तो आपको इस चीज़ का अनुभव हो गया होगा इस प्रकार से टॉपिक हमारी परीक्षाओं में पूछे जाएँगे। हम एक प्रकार से थोड़ा सा आप लोगों से भी डिमांड करते हैं कि जब भी हम किसी इस प्रकार की प्रिपरेशन को कराते हैं तो हमें मानकर चलते हैं कि आप लोग जो तैयारी करने वाले हैं मेरे साथ हैं, वो केवल UPTET की प्रिपरेशन करने वाले हों। और कभी-कभी कुछ लोग ऐसे भी लोग शामिल होते हैं बैचेस में जो कि कहते हैं कि सर हम UPTET की कर रहे हैं, साथ-साथ हम ये भी प्रिपरेशन कर लें, साथ-साथ वो भी कर लें। तो हमारी पूरी स्ट्रैटेजी केवल UPTET पर फोकस्ड होगी। हमें केवल UPTET के प्रश्न नजर आएँगे, जो हमारी प्रैक्टिस सीट में होंगे वो प्योर UPTET के ही क्वेश्चंस रहेंगे। इसलिए आप अन्य डिमांड मत करिएगा। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप केवल और केवल ओरिएंटेड होइएगा UPTET के लिए, आप अपने अंदर वेरिएशन मत रखिएगा। हाँ, पढ़ने के दौरान हमने देखा कि अलग-अलग माइंडसेट के लोग भी रहते हैं, पढ़ाने के दौरान अलग-अलग माइंडसेट के लोग भी रहते हैं। जैसे कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिनको बिल्कुल से अभी एबीसीडी नहीं पता होती है, कुछ लोग थोड़ा बहुत जानकारी रखे रहते हैं और कुछ लोग थोड़ा सा ज़्यादा स्टैंडर्ड होते हैं। तो हम पढ़ाने के दौरान हम इस चीज़ को बहुत ही बैलेंस बना के चलने की कोशिश करते हैं। इसलिए आपको हमारी स्ट्रैटेजी पर वर्क करना होगा, हमारी बातों को समझ करके आगे बढ़ना होगा और भरोसा रख करके चलना होगा कि हमारे जो कमिटमेंट्स रहेंगे हम उसको पूरी तरह से, हम 100% तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हम निन्यानवे परसेंट पंचानवे परसेंट से ऊपर पूरा करने की कोशिश करते हैं। 100% तो संभव नहीं है। 100% कोई कह दे तो एक प्रकार से वो, आप इतने भी बेवकूफ़ नहीं होते हैं, इतनी जानकारी, मतलब एक तरह से ऐसे सोच लीजिए कि इतनी अनभिज्ञता हमारे अंदर नहीं होती है। हम सब लोग बहुत ही अच्छे तरह हर बात को अवेयर करते हैं, जानते हैं कि हम जो है कितना प्रोवाइड कर सकते हैं और कितना आप एक्सेप्ट कर सकते हैं।
इस बात को आपको लेकर चलना है। तो आई थिंक आपको सारी बातें समझ में आ रही होगी जो मैंने यहाँ पर बताने की कोशिश करी है, जो मैंने आपको बताया है। पाठ्यक्रम तो आज मैं शुरू नहीं कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी कुछ प्रकार की बातें हम लोग शुरू करेंगे। जैसे आप मैथ पढ़ रहे हैं तो आपको ध्यान में रखना है कि आप जैसे मान लीजिए हमने कहा कि हम अर्थमेटिक अर्थात अंकगणित पढ़ रहे हैं, क्योंकि अंकगणित मैथ्स का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। जो गणित हम लोग पढ़ रहे हैं, इस गणित का अंकगणित जो होता है एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है। अंकगणित की इंपॉर्टेंस अगर देखा जाए तो मुख्य तौर पर कैलकुलेशन के लिए, मतलब गणनाओं के लिए होती है, कैलकुलेशंस के लिए होती है। मैंने आपसे कहा कि गणनाएँ हमको किस पर करी जा, करना होता है, संख्याओं पर करना होता है। संख्याओं पर करना होता है किसके साथ, चिन्हों के साथ। अगर हम मुख्य तौर पर संख्याओं की बात करें, आप देखोगे तो संख्याओं की कैटेगरी तो हम क्लासिफिकेशन में आपको बताएँगे, लेकिन जो आपको कैलकुलेशन करने के दौरान संख्याएँ मिलती हैं, अगर उनकी बात किया जाए तो आप तीन प्रकार की संख्याओं को फेस करते हैं। कौन कौन सी? आपको पूर्णांक संख्याएँ अक्सर मिलती हैं। पूर्णांक संख्याएँ मतलब जिनमें कोई दशमलव नहीं लगा होता है, या हम कह सकते हैं कि भिन्न ऐसा हो जिसका हर एक हो। भिन्न संख्याएँ मिलती हैं मतलब अपान में संख्याएँ आपको मिलती हैं, जैसे कि कुछ बटा कुछ होता है, तो इस प्रकार की संख्याएँ आपको भिन्न के तौर पर मिलती हैं, या दशमलव की संख्याएँ मिलती हैं। कैलकुलेशन के दौरान आप इन तीन प्रकार की संख्याओं को फेस करते हैं। इसके साथ साथ हम चिन्हों की बात करें अगर, तो चिन्ह हमारे पास अलग-अलग होते हैं। जैसे कि आप देखते हैं कि आपको जोड़ मिलता है, आपको घटाव मिलता है, गुणे मिलता है, भाग मिलता है, स्क्वायर मिलता है, स्क्वायर रूट मिलता है, घन मिलता है, घनमूल मिलता है। इस प्रकार के अलग-अलग हम चिन्हों को फेस करते हैं। तो पूरी स्ट्रैटेजी हमारी यही होगी कि हम इन प्रकार के कैलकुलेशन पर आपको स्ट्रांग बना सकें। आज के सेशन में भी हम चाहेंगे कुछ कैलकुलेशन आप सीख सके, कुछ बातें आप समझ सकें, जिससे कि आपको थोड़ा सा एहसास हो सके, इस प्रोसेस को समझने का एक प्रॉपर आप मीडियम सीख सकें। तो चलिए हम जैसे एक दो नंबर लेते हैं। कैसे कभी-कभी जैसे हम मान लीजिए हम प्राइमरी स्तर की या माध्यमिक स्तर की कोई भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, कभी-कभी हमारी परीक्षाओं में एक प्रकार के ऐसे कुछ जोड़ पूछे जाते हैं, जैसे मान लीजिए nine eight three four, four two six five, three two one nine या two one three nine, one four five nine, इस प्रकार का हमें मान लीजिए एक जोड़ दिया गया और मुझसे पूछा गया कि इसका सम क्या होगा। तो आप इस प्रकार के जोड़ का एडिशन, मतलब जोड़ को कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इसका सही आंसर कैसे कर सकते हैं। आपको जब यह जोड़ने को दिया जाएगा तो आपके दिमाग में तो चीजें सेट ही हो जाएँगी, क्योंकि हमको जोड़ना तो आता ही है। आपको लगा सर कोई बात नहीं, हम टेबल बना लेते हैं और टेबल बना के लिख करके हम सब कुछ जोड़ देते हैं, अंत से संख्याओं को जोड़ते हुए हासिल लेके जोड़ डालें। आपने वही प्रयास किया, आप इधर से या कुछ लोगों ने सोचा थोड़ा सा एडवांस थे तो अंतिम अंतिम पदों को जोड़ना शुरू किया, जो आता गया लिखते गए, उसके हासिल को आप प्रॉपर ऐड करते गए बगल में, तो इस तरह से जोड़ दिया। लेकिन सही पूछा जाए तो हम कंपटीशन की स्ट्रैटेजी से अगर हम इसको जोड़ना चाहें तो उसके लिए प्रोसेस को थोड़ा सा हमें डिफ्रेंशिएट करके चलना पड़ेगा, अलग तरह से सोचना पड़ेगा। जैसे आपको मैं बताऊँ कि अगर हमें इसको जोड़ना हो और कंपटीशन के लिहाज से जोड़ना हो तो हम कैसे इसको जोड़ेंगे।
मैं इसको जोड़ने के लिए ना तो मैं टेबल बनाऊँगा, ना तो मैं अंतिम से पदों को लिखना शुरू करूँगा। मैं इसके लिए कॉमन स्ट्रैटेजी अप्लाई करूँगा। पहली चीज तो मैंने एक चीज देखा कि सभी जो पद थे वो चार अंकों के थे, मतलब जो संख्या संख्याएँ थी सबकी सब वो चार अंकों की संख्याएँ थी। इनको जोड़ने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हम ओरल भी बिना पेन का प्रयोग करे भी जोड़ सकते हैं। हम इनके लिए डिजिट सम का भी प्रयोग कर सकते हैं। आपको देखना होगा सारी चीजों को कैसे हम यहाँ पर मैनेज कर रहे हैं। जोड़ने में प्रॉब्लम क्या आती है आप देखिए, जैसे कभी मैं आपसे कह दूं भैया फाइव एंड थ्री को ऐड करिए, तो आप जोड़ेंगे सर, कहेंगे सर आठ आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जोड़ने में प्रॉब्लम तब सबसे बड़ी आई जैसे फाइव एंड सेवन को जोड़ना हुआ, तो फाइव सेवन को जोड़ने में आप कहोगे सर बारह आएगा। ये एक प्रकार से गलत स्ट्रैटेजी है, गलत अप्रोच है। अगर आप फाइव सेवन को जोड़कर बारह बता रहे हैं तो फाइव सेवन तो हमने बारह लिख दिया और एट और सेवन हमने पंद्रह लिखना होगा, मतलब ये बारह हुआ है पंद्रह हुआ, नहीं, ये गलत है। आप समझ गए होंगे ना मैं जो बताना चाहता हूँ। जोड़ने में जो जोड़ होता है, जोड़ का मान दो है और एक जो है एक्चुअली ये कैरी है, हासिल है। ये हासिल बगल की संख्या में लगता है, अगर यहाँ पर जीरो जीरो था इसके साथ जोड़ करके यह मान यहाँ पर बारह हुआ है। तो हासिल का प्रयोग होता है। हमारे जोड़ का सबसे बड़ा जो कॉम्प्लेक्शन होता है वो हासिल ही होता है। अगर हासिल ना आए तो जोड़ आसान है, या हासिल मिनिमम आए तो जोड़ आसान है। तो हम अपने जोड़ के दौरान ऐसे ही अप्रोच फॉलो करने की कोशिश करते हैं कि हमें हासिल ना प्राप्त हो। अब आप देखिए, जैसे इस क्वेश्चन की बात कीजिए, यहाँ पर क्या सम दिया है। इसको जोड़ने के लिए मैंने ऐसे सोचा कि सब में चार चार पद दिए गए हैं, चार चार अंक की संख्याएँ हैं। अगर नहीं भी होती तो हम लोग बराबर बनाने की कोशिश करेंगे। अगर मान लीजिए सब में पांच होता, एक में चार होता, तो मैं उसके बाहर एक जीरो बना के उसको पांच बना लेता, या अगर सब में तीन होता, एक में चार होता, तो मैं सबको चार अंक की बना लेता। ये बनाना हमारे लिए ईजी है, पहले जीरो लगा के अंत में जीरो <laughs> नहीं लगता है। समझिए, अब हम इसको एक तरह से अकाउंट रीडिंग करते हैं। मान लीजिए हम एक बैंकर हैं, मेरे अकाउंट में कुछ पैसे आ रहे हैं, मैं इस पैसे को कैसे कंसीडर कर रहा हूँ। पेन कॉपी नहीं उठाऊंगा, मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको लिखने के लिए, मतलब कि आप समझ सकें इसलिए मैं लिखूंगा। मैंने सोचा चलो मेरे अकाउंट में अभी केवल आप केवल अंतिम ये वैल्यू सोचिए, नौ हजार आया। आप दिमाग में रखिए कि आपके अकाउंट में नौ हजार आया, फिर चार हजार आया, कितने हो गए, तेरह हजार हो गए, फिर दो हजार आया, कितना हुआ पंद्रह, फिर एक हजार आया सोलह। आपके अकाउंट में अब तक सोलह हजार रुपए आ चुके हैं। आप चाहे तो यहाँ पर रख दीजिए कि सोलह हजार मेरे अकाउंट में अब तक इंसर्ट हो चुके हैं, मेरे अकाउंट में सोलह हजार आ चुके हैं। अब कहिए मेरे अकाउंट में आठ सौ आया, दो सौ मतलब एक हजार हो गया, फिर ग्यारह सौ हो गया, चार पंद्रह सौ हो गया, तो पंद्रह सौ और आ गया। सोलह में अगर एक हजार जोड़े सत्रह हजार पांच सौ, आपके पास अब तक सत्रह हजार पांच सौ रुपए हो चुके हैं, सत्रह हजार पांच सौ रुपए हो चुके हैं। फिर आप कहेंगे सर मेरे अकाउंट में तीस आया, साठ, फिर और कहीं से आया नब्बे हो गया, नब्बे में तीस जुड़ा एक सौ बीस हो गया, और एक सौ बीस में पचास जोड़ा तो एक सौ सत्तर हो गया। तो आपने देखा सत्रह हजार पांच सौ था, पांच सौ में एक सौ जोड़ा छह सौ, छह सौ सत्तर हो गया, सत्रह हजार छह सौ सत्तर हो गया। आप इस सत्रह हजार पांच सौ सत्तर, छह सौ सत्तर हो गया, मतलब आपने कितना जोड़ा, एक सौ सत्तर जोड़ा।
अब आप ध्यान दीजिएगा फिर से, अंतिम के जो कॉइन्स है उनको जोड़िए, चार रुपए आए, फिर पाँच आए, नौ हो गए, नौ नौ अट्ठारह हो गए, अट्ठारह नौ सत्ताईस हो गए, सत्ताईस और आपके अकाउंट में जुड़ गए हैं, सत्तर था, सत्तर में आपने कितना जोड़ा एक बार फिर से देखिए, चार है, चार पाँच नौ है, नौ नौ अट्ठारह है, अट्ठारह नौ सत्ताईस है, सत्ताईस जुड़ा है, तो सत्तर बीस नब्बे, नब्बे सात सत्तानवे, तो सत्रह हजार छह सौ सत्तानवे रुपए आपके अकाउंट में आ चुके हैं। जोड़ दीजिए, सात हुआ, सात दो नौ हुआ, पाँच एक छः हुआ, छः एक सात हुआ, सत्रह हजार छह सौ सत्तानवे। कहीं मैंने कोई कैरी नहीं लिया। आराम से इस प्रश्न का उत्तर आपने बता दिया। आप इसको कैलकुलेटर से चेक भी कर सकते हैं। आपको कहीं कैलकुलेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं थी। आप ऐसे भी सोचते, एक बार फिर से देखिए जनरल बिहाफ पे, नौ हजार, चार हजार तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, आपके अकाउंट में सोलह, आठ सौ, दो सौ, यही कह सकते थे कि एक हजार, एक हजार जोड़ देते तो सत्रह हजार वैसे भी हो जाता। सत्रह हजार एक सौ, सत्रह हजार चार सौ और जुड़ा तो सत्रह हजार पाँच सौ, आप प्रॉपर लेके चलिए, पंद्रह सौ जोड़ा था तो सोलह हजार में एक हजार जोड़ा सत्रह हजार पाँच सौ। फिर देखा मैंने तीस, साठ, नब्बे, नब्बे तीस एक सौ बीस, एक सौ बीस पचास एक सौ सत्तर, तो एक सौ सत्तर रुपए और आए तो सत्रह हजार आपके सामने पाँच सौ था तो एक सौ जुड़ा छह सौ सत्तर हो गया। फिर हमने देखा था कि इधर जब जुड़ा था चार पाँच नौ, नौ अठारह, नौ सत्ताईस, सत्ताईस और जुड़ा, सत्तर में सत्ताईस जुड़ेगा तो सत्तानवे, सत्रह हजार छह सौ सत्तानवे रुपए आपके अकाउंट में आ गए। मान लीजिए यहाँ पर यही ऑप्शन दिया होता, यही ऑप्शन दिया होता क्या, सत्रह हजार छह सौ सत्तानवे, और इसके साथ और भी डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस दिए होते। एक और प्रोसेस मैं आपको दिखाता हूं जिसको हम कहते हैं digit sum process. Digit sum की हेल्प से भी हम लोग इस तरह के प्रोसीजर को अंजाम दे पाते हैं, समझ पाते हैं। डिजिट सम के लिए मुझे कभी भी संख्याओं को, जैसे देखिए ध्यान से, ये बहुत ही ऑथेंटिक तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी हमारे सामने उस समय बहुत ही हेल्पफुल होता है जब हमें थोड़ा सा चीज़ों को मैनेज करना होता है, केवल कंपेयर करना होता है, उस समय हमारे लिए हेल्पफुल होता है। अब यहाँ पर दो पदों, दो अंकों की किसी संख्या को या दो अंकों से ज्यादा किसी भी संख्या को अंकों को जोड़कर उसको एक अंक में लाने की कोशिश करते हैं। जैसे मान लीजिए अगर कहीं पे सोलह लिखा है तो सोलह का डिजिट सम सात हो जाएगा। आप सोचिए छह एक सात हुआ। पंद्रह का डिजिट सम इसका एक पांच मतलब छह हो जाएगा। सत्ताईस का डिजिट सम नौ हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अट्ठारह का डिजिट सम भी नौ हो जाएगा। सैंतीस का डिजिट सम सात और तीन जुड़कर दस अर्थात एक हो जाएगा। तो इस तरह से डिजिट सम को हम लोग यहाँ पर अंकों को जोड़कर सिंगल मान में बना करके हम लोग यहाँ पर रखा करते हैं, हम लोग प्राप्त करते हैं। अब जैसे मान लीजिए मुझे इसका डिजिट सम करना है इन अंकों का, देखिए हम कैसे कर पाएंगे। नौ आठ सत्रह, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो क्वेश्चन का डिजिट सम होगा वही आंसर का भी डिजिट सम होगा। मतलब जो इन सब का डिजिट सम होगा वही इसका भी डिजिट सम होगा, तो ऑटोमेटिकली चीजें मैनेज हो जाएगी या मैच कर जाएंगी।
नौ आठ सत्रह सत्रह को चाहे तो हम लिख सकते थे सात एक आठ, मतलब यहाँ पर हम इसका जो डिजिट सम आठ लिख सकते हैं, या आप सोचिए सत्रह लिख दें, नौ आठ सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस चार चौबीस। आपने देखा था इन पदों को जब मैंने जोड़ा तो कितना आया चौबीस, और चौबीस के हिसाब से डिजिट सम कितना हो गया छह, चार दो कितना होता है छह। अलग अलग भी करते तो नौ आठ सत्रह, सत्रह मतलब सात एक आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह मतलब एक एक दो, दो चार छह, तो ऐसे भी छह आता डिजिट सम। चार दो छह, छह छह बारह, बारह पांच सत्रह, चार दो छह, छह छह बारह, बारह पांच सत्रह, सत्रह का मतलब आठ। चलिए दो एक तीन, तीन तीन छह, छह नौ पंद्रह, पंद्रह का मतलब छह, पंद्रह का मतलब एक पांच मिलकर छह, एक चार पांच, पांच पांच दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस का मतलब, उन्नीस का मतलब नौ एक दस, और दस का मतलब केवल एक। समझ रहे हैं? फिर से देखिए, एक चार एक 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 चार पांच, पांच पांच दस, दस का मतलब एक, दस का मतलब एक जीरो एक, एक नौ मिलकर फिर दस, तो दस का मतलब एक ही हुआ। अब फिर से इनको जोड़िए क्योंकि सब में प्लस लगा है, आठ छह चौदह, चौदह का मतलब चार एक पांच, या प्रॉपर कर लीजिए, आठ छह चौदह, चौदह छह बीस, बीस एक इक्कीस, जुड़कर इक्कीस, इक्कीस के हिसाब से डिजिट सम कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। अब जब मैंने अपने कैलकुलेशन का जो हमारे पास आंसर आया था या ऑप्शन में जो था उसका डिजिट सम किया तो सात एक आठ, आठ छह चौदह, चौदह नौ, चौदह नौ तेईस, तेईस सात तीस, तीस आ रहा है जुड़ करके, तीस का डिजिट सम कितना हो रहा है तीन। अब आप देख रहे हैं इसका डिजिट सम और इसका डिजिट सम मैच कर गया, इसका मतलब हमारा यही ऑप्शन करेक्ट है, हमारा सही उत्तर है। आप इसको देख लीजिए ध्यान से, ऐसे भी कर सकते थे सात एक आठ, आठ छह चौदह, चौदह का मतलब पांच, पांच नौ चौदह, चौदह का मतलब फिर से पांच, और पांच सात कितना होता है बारह, बारह का मतलब दो एक तीन, तीन हो रहा है तो डिजिट सम यहाँ पर तीन हो रहा है जो उसके क्वेश्चन के साथ मैच करा है। तो आपको जब लगता है कि हम इस तरह से कर सकते हैं तो that is very good, but अगर फिर भी लगता है कि हम ऑप्शन से मैच कराएं, डिजिट सम का प्रयोग करें, तो आपके सामने यह प्रोसेस भी आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। इसमें केवल जोड़ दिया था, कभी किसी क्वेश्चन में कुछ ऐसी स्थिति भी आए कि हमारे पास घटाव भी हो, जैसे नौ हजार आठ सौ पचहत्तर माइनस छह हजार तीन सौ बयालीस प्लस सात हजार तीन सौ बारह माइनस चार हजार दो सौ सत्रह। देखिए ये क्वेश्चन आपके सामने था। आप इसका जब सम करेंगे, इसका जब डिफरेंस करेंगे, देखिए कैसे कर पाएंगे, आप लोग समझने की कोशिश करिए। यहां पर डिफरेंस करने का प्रोसेस उसी तरह से जैसे हमने ऐड करने के प्रोसेस को अप्लाई किया था। आप देखिए तो सपोज करिए यहां पर मेरे सामने 9000 है, मेरे अकाउंट में 9000 इंसर्ट हुआ आया, 9 में से 6 गया तो कितना बचा, 3000 मेरे अकाउंट में बचा। 3 में फिर 7000 आया तो 10000 मेरे अकाउंट में हो गया, 10 में से 4 गया तो मेरे अकाउंट में 6000 हो गया, 6000 मेरे अकाउंट में हो गया। ध्यान दीजिएगा, फिर 800 आया 300 गया 500 बचा 500 में फिर 300 जुड़ा 800 हुआ और 800 में फिर 200 गया तो 600 हो गया आपके अकाउंट में। ध्यान दीजिएगा कैसे कैसे करते जा रहे हैं। 800 आया मतलब प्लस आठ में से तीन गया 500 बचा 500 में 300 जुड़ा तो 800 बचा 800 में से फिर से 200 गया 600 बचा। 70 आया 40 गया तो कितना बचा? 30 और 30 में फिर से अगर हम 10 जोड़ दें तो 40 हुआ और 40 में से 10 निकाल दे तो 30 हुआ, आपके अकाउंट में 30 बचा। समझते जाइएगा, जैसे फिर देखिए 70 आया 40 गया तो 30 बचा 30 में फिर 10 जुड़ा तो कितना बचा? 40 40 में से फिर 10 गया तो कितना बचा? 30 फिर देखिए पाँच आया, दो गया, पाँच आया, दो गया तो पाँच में से दो गया तो कितना हो जाता है? तीन। तीन में फिर दो जोड़ा तो कितना हुआ? पाँच। तीन में फिर दो जोड़ा तो पाँच पाँच में फिर सात गया तो माइनस दो। मतलब जो मान आएगा उसमें से दो घटा देना होगा। जो मान आएगा उसमें से दो घटा देना होगा। या मान लीजिए हम इसको कितना लिख देते हैं? सात की बजाय थोड़ा आसानी से आप समझ पाए चीज़ों को। सपोज़ करिए हम यहाँ पर एक लिख देते हैं। तो चीज़ें ज़्यादा थोड़ा आसान हो जाएँगी आपके लिए। बाकी समझदारी उसमें भी है, उसमें भी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं। मैंने कहा पाँच आया, दो गया तो तीन बचा, तीन में फिर दो जुड़ा तो पाँच पाँच में से एक निकला तो चार। यहाँ लिख दीजिए चार। यहाँ जब लिख दिया चार तो ये वैल्यू आपके सामने चार, तीन, छह छह। वैल्यू हमारी छह छह, तीन, चार मतलब छह हज़ार तीन सौ चौंतीस, छह हज़ार छह सौ चौंतीस हो गई। तो हमारे पास एक सोल्यूशन हमको प्राप्त हो गया। आप उसको भी सोच सकते हैं जो इसके पहले लिखा था, वहाँ पे दो घट जाता जो हमारे पास मान आता 6630 में से दो घट करके 6628 हो जाता, अगर हम प्रीवियसली बात करते तो। बाकी कोई चेंज नहीं होता, आप समझ गए होंगे जो मैंने यहाँ पर प्रोसेस आपको बताने की कोशिश करी है। यहाँ भी डिजिट सम एक्सेप्टेड है, जैसे आप छह छह तीन चार की बात करिए, आप डिजिट सम को मैच करा सकते हैं इस प्रोसेस के लिए भी, जैसे मैंने बताया यहाँ पर कि आपको अगर देखना होता ध्यान से, या देखिए नौ आठ सत्रह आप अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, नौ आठ सत्रह, पहले इसका भी डिजिट सम देखें, छह छह बारह बारह तीन पंद्रह पंद्रह चार उन्नीस उन्नीस का मतलब नौ एक दस, मतलब कुल मिला के डिजिट सम एक आएगा। देखिए छह छह बारह बारह तीन पंद्रह चार उन्नीस उन्नीस का मतलब नौ एक दस दस का मतलब एक ज़ीरो एक। देखिए नौ आठ सत्रह सत्रह सात चौबीस चौबीस पांच उनतीस उनतीस का मतलब नौ दो ग्यारह, नौ दो ग्यारह, ग्यारह का मतलब एक एक दो, इसका डिजिट सम हो गया दो। फिर से देखिए नौ आठ सत्रह सत्रह का मतलब सात एक आठ भी होता है, आठ सात पंद्रह पंद्रह का मतलब पांच एक छह भी होता है, और छह पांच ग्यारह, ग्यारह का मतलब एक एक दो होता है। इसकी बात करिए छह तीन नौ, नौ चार तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह का मतलब छह लिख दीजिए, सात तीन दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह का मतलब चार लिख दीजिए, चार दो छह, छह एक सात, सात एक आठ, सिंपली इसको आठ लिख दीजिए। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, जैसे दो में से छह निकला तो कितना हुआ बताइए, दो में से छह निकला तो आपका माइनस चार हुआ, माइनस चार प्लस चार खत्म हो जाएगा। अब माइनस चार प्लस चार खत्म हुआ तो बचा कितना? माइनस आठ। अब आपको ध्यान में रखना है, जब कभी भी नेगेटिव आए तो नेगेटिव के लिए आपको उस मान को नौ से घटाना होगा। नौ से घटाना होगा तो नौ में से आठ निकलेगा तो क्या आएगा? एक आएगा, जो कि इसके बराबर हो जाएगा। कभी भी अगर डिजिट सम नेगेटिव आए तो उस नेगेटिव को हमें नौ से घटाना होता है तो हमको उसका मान हमको ऑटोमेटिकली प्राप्त हो जाता है। एक्चुअल हम डिजिट सम पर पहुँच जाते हैं। आई होप ये समझ में आया होगा, ये प्रोसेस भी क्लियर हुआ होगा और इस तरह के सम्स अगर मिलते हैं तो हम कर भी सकें। एक क्वेश्चन बड़ा कॉमन है, आपकी परीक्षा में पूछा जाता है, ध्यान दीजिए। जैसे कभी एक सम आया हमारे यहाँ कि एक प्लस ग्यारह प्लस एक सौ ग्यारह प्लस एक हजार एक सौ ग्यारह प्लस ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह, आप देखे होंगे इस तरह के सम्स आपको मिलते हैं। आपको इसको मैं जोड़ने को कहूँ तो आप जोड़ सकते हैं आराम से। कुछ लोग इसको टेबल बना के सोचेंगे सर हम ऐसे लिख दें एक ग्यारह एक सौ ग्यारह एक हजार एक सौ ग्यारह ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह। आपने जब जोड़ा तो एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ, पांच हुआ, तो आपको सिंपली कुछ करना नहीं था। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, तो सिंपल सा आंसर एक दो तीन चार और पांच लिख देते, यही इसका आंसर हो जाता। ये आंसर हो जाता, हम लोग आराम से इसको बता सकते थे। देखिए अब मान लीजिए अगर हमको कुछ ऐसे मिल जाए, यहाँ तो चलिए ठीक है, मान लीजिए यही पर हमको मिला होता point one, point double one, point triple one, point four time one, point five time one. अगर मान लीजिए यह सम हमको मिला होता और मुझे इसको जोड़ना होता तो आपको क्या करना होगा बताइए। इस दौरान हमने अगर सोच गलती से भी इस आंसर के पहले दशमलव लगा दिया तो गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका प्रोसेस क्या होगा लिखने का, zero point one, zero point one one, zero point one one one, zero point one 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 one, zero point one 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 जुड़ करके point five four three two one आएगा। जब कभी भी दशमलव लगे हों तो आपको इस मान के रिवर्स लिखना पड़ेगा, उल्टा लिखना पड़ेगा, zero point five four three two one यहाँ पर इस वैल्यू का आंसर यहाँ पर बन जाएगा। तो ये आंसर और इस आंसर में फर्क आपको दिख गया होगा। अगर हमको ऐसा मिले तो एटलीस्ट हम उसको समझ पाएं और कर सके। एक क्वेश्चन बड़ा कॉमन हमारी परीक्षा का ही पूछा गया प्रश्न है। हमसे पूछा गया एक सही एक, देखिए हमसे पूछा गया एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा, देखिए ध्यान से, एक सही एक बटा दो प्लस ग्यारह सही एक बटा दो प्लस एक सौ ग्यारह सही एक बटा दो प्लस एक हजार एक सौ ग्यारह बटा सही एक बटा दो। आपसे पूछा गया इसका मान क्या होगा। आपको अगर करना है तो तुरंत यहां पर बता सकते हैं। देखिए ध्यान से, यहां पर सबसे पहले चीज के पहले कुछ दिमाग में रखिए। जैसे अभी देखा था कि ये जो पार्ट, जैसे इसको अगर कभी सोचिए इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कोई अगर सोच ले कि सर एक गुणे एक बटा दो है तो गलत कह रहा है, वो गलत है। इसका मतलब है एक प्लस एक बटा दो। आप समझने की कोशिश करो, तभी जाकर के यह दो एक के दो एक तीन बटा दो हो पाएगा, या तो हम इसको एक सही एक बटा दो लिख पाएंगे। कभी भी आपको ऐसा कोई फ्रैक्शन भी मिले, जैसे कि मान लीजिए आपको मिला two plus three by five, आप इसको अगर लिखना चाहें ना तो दो सही तीन बटा पांच लिख सकते हैं। आपको मिला चार प्लस तीन बटा सात, तो आप इसको चार सही तीन बटा सात लिख सकते हैं।
आपको जैसे मतलब ध्यान देना है कि इस तरह का कभी भी अगर कोई हमको एडिशन मिल जाए तो इसका मतलब सिंपली यह मिश्र फॉर्म इसका ये हो जाता है। तो कभी अगर मान लीजिए, ये तो चलिए ठीक है, आप समझ ही गए होंगे। अगर मान लीजिए हमको यह सम मिला है तो हमारे पास जो ये पहले के पार्ट होंगे, ये सब पूर्णांक होंगे इसके। ये पूर्णांक होंगे तो मतलब इसको अलग कंसीडर करके चले। तो अलग कंसीडर करके चलें तो यह एक प्रकार से एक है, ग्यारह है, एक सौ ग्यारह है, एक हज़ार एक सौ ग्यारह है, जिसका जोड़ हो जाएगा एक, दो, तीन, चार, जितने पद तक जाए उतना जोड़ लिख दीजिए, प्लस। अब इसकी बात करिए जो भिन्न वाले पार्ट हैं, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो। एक बटा दो मतलब आधा और आधा मिलके एक होता है, फिर आधा और, फिर आधा और आधा मिलके एक होता है, और एक एक मिलकर दो होता है, तो जुड़ करके एक हज़ार दो सौ छत्तीस हो जाएगा। मतलब इसका जोड़ आपके सामने कितना हो जाएगा, एक हज़ार दो सौ छत्तीस हो जाएगा, आराम से आप लिख सकते हैं। यहीं पर देखिए, मान लीजिए आपको दिया होता है कि one point one, one point double one plus one point triple one, one point triple one plus one point four time one. अब देखिए, अगर मान लीजिए इसको जोड़ना होता तो कैसे करते, तो जो हमारे पास दशमलव के पहले पहले उनको कंसीडर करिए, उनकी बात करा जाए तो एक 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 चार बार है तो हम एक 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 जोड़ करके इसको चार बना देंगे, और जो बाद में है वो point one, point double one, point triple one, point four time one, इस तरह से करके मेंशन किए गए हैं, तो उसको point four three two one लिख सकते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर इतना हो जाएगा point four point four three two one. मान लीजिए यहीं पर मैं आपको कहता कि आप मुझे इसका आंसर बताइए, क्या नाम है कि दिया है कि एक दशमलव एक, ग्यारह दशमलव एक एक, एक सौ ग्यारह दशमलव वन वन वन, एक हजार एक सौ ग्यारह दशमलव वन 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 वन। आंसर करिए, देखिए कितना आ जाएगा इसका जोड़। इसका जोड़ होगा तो जैसे देखिए एक है, ग्यारह है, एक सौ ग्यारह है, एक हजार एक सौ ग्यारह है। अभी अभी हमने इस चीज को जोड़ा था, एक दो तीन चार आया था। अब पॉइंट वाले टर्म्स की अगर हम बात करें तो पॉइंट के टर्म्स को भी तो हम जोड़ चुके हैं, जो कि point four three two one हो जाएगा। अगर आप इसको जोड़ेंगे तो इसका आंसर आपको इस तरह से प्राप्त हो जाएगा। आई होप ये बातें समझ पा रहे हैं। ये जो मैं भिन्न वाली बात अभी थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था, इस भिन्न वाले को हम अगर अप्लाई करें, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर कभी एक प्लस जैसे मान लीजिए तीन बटा चार दिया है तो आप इसको एक सही तीन बटा चार कह सकते हैं आराम से। पांच प्लस दो बटा तीन दिया है तो आप इसको पांच सही दो बटा तीन कह सकते हैं, जरूरत के हिसाब से जब भी कहा जाए। ऐसे इसके घटाव वाले टर्म भी होते हैं। अगर मान लीजिए एक माइनस तीन बटा चार दिया है तो आपको कुछ नहीं करना होता है, बस ध्यान दीजिए जैसे ये जो मान है उसको एक कम कर दे, मतलब उसका कोई अर्थ ही नहीं, वो खत्म ही हो गया। और इस चार में से इसको एक घटा दे तो यह एक हो जाएगा और एक बटा चार इसका आंसर हो जाएगा। मान लीजिए आपको दिया होता पांच माइनस दो बटा तीन, तो पहली चीज पांच को एक कम कर दीजिए, चार हो जाएगा। इसके बाद तीन में से दो घटाइए, कितना हुआ एक, चार सही एक बटा तीन हो जाएगा। आप चेक कर सकते हैं इसको, चाहे तो मैच कराना चाहे तो करा सकते हैं। पांच पत्तियां पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह बटा तीन हुआ, तीन चौके बारह, तीन चौके बारह, सॉरी तीन पचे पन, एक सेकंड, पाँच दिया पंद्रह, हम क्या कर रहे हैं? देखिए यहाँ पर ध्यान से, पाँच दिया पंद्रह पंद्रह में से दो निकला, तेरह बटा तीन हुआ। तीन चौके बारह, चार सही एक बटा तीन हो जाएगा। यहाँ पर जो हमारे सामने आंसर आ रहा है वही सेम टू सेम बन जाएगा। मतलब कभी ऐसी ज़रूरत पड़े तो हम लोग आराम से यहाँ पर इस टाइप के प्रश्नों का सोल्यूशन कर सकते हैं। जैसे मुझे दिया गया दो माइनस तीन बटा पाँच तो आप तुरंत पहले दो को एक घटाएँ, एक हो गया। पाँच में से तीन निकाल दें, दो हो गया, एक सही दो बटा तीन हो जाएगा। ठीक है? अब अगर हम इसी टाइप के कुछ क्वेश्चंस और देख लें, जैसे मैंने आपको दिया, सपोज़ करिए, एक सही एक बटा दो, मैंने कहा दो सही तीन बटा दो, या दो सही हमने लिखा एक बटा दो, एक बटा चार लिखा, प्लस तीन सही एक बटा चार लिखा, फिर मैंने लिखा पांच सही एक बटा दो लिखा, पांच सही मैंने एक बटा दो लिखा, मैंने छह सही एक बटा दो लिखा। देखिए आपके सामने यह क्वेश्चन है। अगर ऐसा सम हमको दिखे तो हमें कुछ करना खास नहीं है। एक पहले इन पूर्णांक पूर्णांक को जोड़िए, तो पूर्णांक पूर्णांक जोड़ा तो दो एक तीन, तीन तीन छह, छह पांच ग्यारह, छह सत्रह हुआ। अब हमको ध्यान देना जो एक बटा चार और एक बटा चार जुड़कर एक बटा दो होगा, और आप देखिए एक बटा दो और एक बटा दो मिलकर एक होगा, यह एक बटा दो एक बटा दो मिलकर एक होगा, तो कुल मिला के मेरे सामने दो और जुड़ जाएगा, तो यह मान आपका सत्रह दो कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, सत्रह दो उन्नीस हो जाएगा। तो आप इस तरह के सम्स को देख करके इसका आंसर बता सकते हैं और कभी ऐसी जरूरत पड़े तो आप लोग परफॉर्म कर सकते हैं। आई होप ये बातें आप तक को समझ में आ रही होगी, क्योंकि आज एक डमी क्लास थी, रिप्रेजेंटेशन था, मतलब बहुत ज्यादा इसमें मैं आपको कॉन्सेप्ट नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन आपको अब धीरे धीरे इन सब टॉपिक से रिलेट करते हुए कुछ क्वेश्चन या उस पर रिलेट करते हुए कॉन्सेप्ट आपको अलग अलग चैप्टर्स के माध्यम से मिलना शुरू हो जाएंगे। आई होप आज आपका सेशन, ये जो आपका सेशन था वो आपको अच्छा लगा होगा और आप चीज़ों को समझ पाए होंगे। बहुत जल्दी हम इस पर संबंधित और, और वीडियो लेकर आएंगे, और क्वेश्चंस लेकर आएंगे, और कॉन्सेप्ट लेकर आएंगे। अपनी पढ़ाई को आज से ही प्रारंभ कर दीजिए, शुरुआत कर दीजिए एक सही स्ट्रैटेजी के साथ, सही अप्रोच के साथ। मुझे पूरा भरोसा है कि आपने चीज़ों को अनुभव किया है, समझा है और आगे भी आप इसी प्रकार से अप्रिसिएट करते रहेंगे और समझते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।